नमस्कार दोस्तों, Competition Community के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है और छत्तीसगढ़ आर्थिक सर्वेक्षण पर आधारित वीडियो लेकर मैं हूं आपके साथ आकाश सिंह। छत्तीसगढ़ आर्थिक सर्वेक्षण पर आधारित अभी तक सात वीडियो मैंने बना दिए हैं। आप YouTube चैनल में जाकर, Competition Community के YouTube चैनल में जाकर प्लेलिस्ट में उन सातों वीडियो को देख सकते हैं। हालांकि एक लंबा अंतराल ज़रूर हुआ, लेकिन जैसा कि मैंने आप लोगों से वादा किया था कि मैं बाकी चैप्टर्स पर आधारित वीडियो भी आपके सामने लेकर आऊंगा, तो उस वादे को पूरा करने के उद्देश्य से ये वीडियो आज आप लोगों के सामने आ रहा है। इस वीडियो पर हम चैप्टर एट को कवर करेंगे। उससे पहले एक बात आप लोगों से करना चाहूंगा मैं, आप लोगों की तैयारी काफ़ी अच्छी चल रही होगी ऐसा मैं मानकर चलता हूं। साथ ही साथ ये भी मानकर चलता हूं कि आप हमारे एफटीआर सीरीज से लगातार जुड़े हुए हैं और एफटीआर सीरीज पर आधारित जो टेस्ट हो रहे हैं उसमें भी आप अपीयर कर रहे होंगे। देखिए, एफटीआर सीरीज जो चलाई जा रही है उसका उद्देश्य तभी पूर्ण हो पाएगा जब आप निरंतर तौर पर उस सीरीज के साथ जुड़े रहेंगे और साथ ही साथ आप टेस्ट में भी अपीयर होते जाएंगे, तब जाकर सही मायने पर इस एफटीआर सीरीज का और हमारे द्वारा किए गए इस प्रयत्न का कुछ रिजल्ट निकलेगा जरूर। तो चलिए शुरुआत करते हैं चैप्टर एट की। छत्तीसगढ़ आर्थिक सर्वेक्षण के चैप्टर एट पर वानिकी दिया गया है और जैसा कि आप लोगों को ज्ञात होगा कि छत्तीसगढ़ आर्थिक सर्वेक्षण पर जितने भी वीडियोस आए हैं उसकी जो शैली रही है वह एमसीक्यू बेस्ड रही है, एमसीक्यू पैटर्न पर रही है। एमसीक्यू पैटर्न पर हम आर्थिक सर्वेक्षण को कवर कर रहे थे अभी तक और इसी तरीके से आगे के चैप्टर को भी कवर करेंगे। जब हम एमसीक्यू पैटर्न पर आर्थिक सर्वेक्षण कवर करते हैं तो इंपॉर्टेंट कंटेंट या इंपॉर्टेंट फैक्ट्स पर आधारित एमसीक्यू का निर्माण करते हैं, जिससे आप पूरे आर्थिक सर्वेक्षण में कौन सा फैक्ट इंपॉर्टेंट है कौन सा नहीं है उसे जान पाए, उसे परख पाए और साथ ही साथ एग्जाम के पैटर्न को भी समझने का प्रयास करें। तो मैं अपने अनुभवों के आधार पर वो सारे इंपॉर्टेंट कंटेंट पर आधारित एमसीक्यू आपके सामने वीडियो के माध्यम से लेकर आया हूं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं वानिकी चैप्टर पर। सबसे पहले हम छत्तीसगढ़ राज्य के क्षेत्रफल और छत्तीसगढ़ राज्य के क्षेत्रफल में वन क्षेत्रफल के हिस्से पर आधारित जानकारी देख लेते हैं जो कि हमारे चैप्टर एट में दिया गया है। क्लियर है? चलिए क्या क्या बात दी गई है, तो चलिए क्या क्या बात दी गई है। भौगोलिक क्षेत्रफल छत्तीसगढ़ का दिया गया है, वह कितना है, एक लाख पैंतीस हजार एक सौ इक्यानवे वर्ग किलोमीटर। और इतने भौगोलिक क्षेत्र में वन क्षेत्रफल कितना है, तो उनसठ हजार सात सौ बहत्तर वर्ग किलोमीटर। क्लियर है? जब हम भौगोलिक क्षेत्र के इस आंकड़ों पर विशेषता देखते हैं तो क्या पाते हैं कि छत्तीसगढ़ का भौगोलिक क्षेत्रफल देश के कुल क्षेत्रफल का चार दशमलव एक प्रतिशत हिस्सा धारण किए हुए।
और जब हम इस प्रदेश के वन क्षेत्रफल आधारित आंकड़ों की विशेषता पर नजर डालते हैं तो हमें दिखता है कि प्रदेश के भौगोलिक क्षेत्रफल का चौवालीस दशमलव दो प्रतिशत भाग है, अर्थात ये एरिया, इस एरिया का कितना है, 44.2 परसेंटेज। देखिए ध्यान रखिएगा कि जितने भी आंकड़े मैं आप लोगों के सामने लेकर आऊंगा वह आर्थिक सर्वेक्षण पर आधारित आंकड़े ही हैं। अगर किन्हीं आंकड़ों पर किसी प्रकार के अपडेशन हुए हैं तो उसे मैं यहां पर डील नहीं करूंगा क्योंकि वह आर्थिक सर्वेक्षण का भाग नहीं होगा। लेकिन मुख्य रूप से बहुत ज्यादा कोई ब्लंडर यहां पर चेंजेस नहीं हुए हैं, कोई ऐसे चेंजेस नहीं हुए जिसको लेकर हम चिंतित हों, परेशान हों, तो उन्हीं आंकड़ों पर हम अपने ध्यान को केंद्रित करेंगे जिन आंकड़ों की जानकारी या जिन आंकड़ों का उल्लेख छत्तीसगढ़ के आर्थिक सर्वेक्षण पर दिया गया है। क्लियर है? तो ये जानकारी देखने के बाद, अच्छा, क्षेत्रफल के आधार पर छत्तीसगढ़ देश में चौथा स्थान धारण किए हुए है वन क्षेत्रफल के आधार पर। अब वन आवरण के आधार पर अगर हम देखें तो छत्तीसगढ़ का स्थान तीसरा है, यह भी आपको चैप्टर एट में देखने को मिल जाएगा। अब पहले की ही भांति आप इस बार भी कमेंट सेक्शन पर मेरे द्वारा पूछे गए कुछ, कुछ सवालों का जवाब जरूर देंगे। तो सबसे पहला सवाल तो यही बनता है जिसका आप जवाब कमेंट सेक्शन में कमेंट करके देंगे कि वन क्षेत्रफल एवं वन आवरण के मध्य अंतर क्या है। क्लियर है? चलिए इस जानकारी को देखने के बाद इससे किस प्रकार के प्रश्न पूछे जा सकते हैं उस पर भी हम बात कर लेते हैं। क्लियर? राज्य में आरक्षित वन का प्रतिशत है, आरक्षित वन का प्रतिशत हमें इस टेबल पर देखने को मिलेगा। क्लियर है? आरक्षित वन कहने का तात्पर्य रिजर्व फॉरेस्ट, संरक्षित मतलब कंजर्व फॉरेस्ट या प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट, और अवर्गीकृत का अर्थात अनक्लासिफाइड फॉरेस्ट। तो जब हम आरक्षित वन का प्रतिशत देखते हैं कुल वन प्रतिशत पे, तो कितना दिखता है? 43.13, 43.13 परसेंटेज। क्लियर है? तो दिए गए ऑप्शन में से सही उत्तर हमें दिख जाता है ऑप्शन ए में। ठीक इसी प्रकार से प्रश्न हमें बाकी अलग-अलग वनों के वर्गीकरण पर आधारित भी पूछा जा सकता है। देखते हैं ऐसा कुछ प्रश्न यहां पर होगा तो बिल्कुल आपके सामने चलाएगा। तो राज्य में आरक्षित वन का प्रतिशत है, आरक्षित वन का प्रतिशत हमारे सामने दिख गया 43.13 परसेंटेज और इस प्रकार से पहला जो क्वेश्चन है उसका उत्तर है, सही उत्तर है ऑप्शन ए तिरालीस दशमलव एक तीन प्रतिशत। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं। अगले प्रश्न पर हम नजर डालते हैं कि छत्तीसगढ़ में कुल वन क्षेत्र वर्ग किलोमीटर कितना है। तो ये आप लोग यहां पर देख पा रहे होंगे, उनसठ हजार सात सौ बहत्तर दशमलव चार शून्य स्क्वायर किलोमीटर या वर्ग किलोमीटर। क्लियर है? तो सही उत्तर इस प्रश्न का क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए, जिसमें आपको ये आंकड़े दिख रहे होंगे। क्लियर है? इजी होगा मानता हूं, बहुत सारे क्वेश्चन को देखकर आपको ऐसा लग रहा होगा कि सर ये सारे ऑप्शन तो ऑप्शन ए में ही दिखे हुए हैं, लेकिन हमारा उद्देश्य क्या है इस वीडियो के पीछे? हमारा उद्देश्य है कि आप पैटर्न पहचानें और इंपॉर्टेंट कंटेंट पर आपकी नजर जितनी बार पड़ेगी उतनी ज्यादा संभावना होगी कि वह इंपॉर्टेंट कंटेंट या फैक्ट आपके दिमाग में चस्पा हो जाएंगे और बहुत ज्यादा रटने की जरूरत नहीं पड़ेगी। क्लियर है? इस उद्देश्य के आधार पर एमसीक्यू बनाए गए। थोड़े से कुछ क्वेश्चन जटिल हो सकते हैं, थोड़े से सरल हो सकते हैं। अब छात्र अलग-अलग प्रकार के भी होते हैं, कई लोगों को कोई क्वेश्चन इजी लगता है, किसी को कोई क्वेश्चन टफ लगता है। जरूरी नहीं कि वो इजी क्वेश्चन सभी को इजी लगे और जरूरी नहीं कि वो टफ क्वेश्चन हर किसी को टफ ही लगे। क्लियर है? तो ये मानसिकता बनाकर बैठिएगा कि ये जो वीडियो मैं बना रहा हूं ये आपके साथ-साथ आपके साथियों या फिर छत्तीसगढ़ राज्य में जितने भी अभ्यर्थी हैं जो एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं सिविल सर्विसेज की या पीएससी की, उन सभी के लिए है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, अगले प्रश्न पर चलते हैं। देखिए ये match the following based question है। ठीक है, जहां पर आरक्षित वन, संरक्षित वन और अवर्गीकृत वन के बारे में दिया गया है और उसके सामने आपको जो यहां पर परसेंटेज दिया गया है उसे मैच करना है। आरक्षित वन का अभी हमने थोड़ी देर पहले देखा था कितना था, 43.13 परसेंटेज, और जब हम संरक्षित वन का देखते हैं तब यह कितना प्रतिशत है, 40.22 प्रतिशत। तो ए का 2 और बी का 1 मुझे ऑप्शन ए पर दिखता है और सी का अवर्गीकृत का ये थ्री सिक्सटीन पॉइंट सिक्स फाइव परसेंटेज देखने को मिलता है। तो सही उत्तर इस प्रश्न का क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए। क्लियर है? इस तरीके से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इस पैटर्न को पहचानने का प्रयास लगातार आप करते रहिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और अगले प्रश्न पर हम चलते हैं। अगला प्रश्न कहता है निम्नलिखित कथनों पर विचार कर सत्य कथन का चयन करें। देखिए कथन पर आधारित ये प्रश्न है। मैंने अपने बाकी सातों वीडियो में ऐसे कई सारे प्रश्न डाले जो कथन आधारित है या फिर कूट रूपी क्वेश्चन इसे कहा जाता है, जिसमें कई कथन दे दिए जाते हैं, एक कथन, दो कथन, तीन, चार, पांच, छह। अगर हम, अ, पीएससी के पेपर पर देखें तो जब नगर पंचायत, नगर पालिका या पॉलिटी के क्वेश्चन होते हैं तो वहां पर 7 से 8 कथन दिए होते हैं और कूट रूपी ऑप्शन दिए होते हैं और सही उत्तर चुनना होता है। तो इस पैटर्न को देखने के बाद, CGPSC में पूछे गए क्वेश्चन के पैटर्न को देखने के बाद ऐसा ही भी संभावना बन सकती है कि आर्थिक सर्वेक्षण पर भी कुछ इसी प्रकार का प्रश्न पूछ लिया जाए, तो हम उस पैटर्न को क्यों ना देखें या फिर उस पैटर्न को अनछुआ क्यों कर दें। इसलिए इस पैटर्न पर आधारित भी प्रश्न आपको वीडियो में देखने को मिलते रहेंगे।
पहला कथन कहता है कि राज्य का भौगोलिक क्षेत्रफल देश के क्षेत्रफल का 4.1% है। ये पहले पॉइंट पर ही हमें देखने को मिलेगा। क्लियर है? दूसरा कथन कहता है कि प्रदेश का वन क्षेत्रफल भौगोलिक क्षेत्रफल का 44.2% है। ये दूसरे पॉइंट पर देखने को मिल गया। अब यहां पर क्या दिख रहा है कि हमें क्वेश्चन क्या पूछा गया है, सत्य कथन। ध्यान रखिएगा, कई बार क्वेश्चन इस प्रकार के क्वेश्चन में पूछ लिया जाता है असत्य कथन। तो ये सत्य और असत्य क्या पूछ रहा है इसे जरूर बारीकी से आप देखेंगे। क्लियर है? अगर बारीकी से नहीं देखेंगे और ऐसे घूमते फिरते उत्साहित होकर क्वेश्चन का आंसर निकाल लेंगे तो आपको पता है कि आवश्यकता से अधिक वीरता वीरगति का कारण बन जाती है। तो ऐसी वीरता आप नहीं दिखाएंगे। ठीक है, तो सही उत्तर क्या हो जाएगा? देखिए दोनों ही कथन अगर सही है तो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी, 1 और 2 दोनों ही सही है। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं, इस प्रश्न पर आते हैं। छत्तीसगढ़ राज्य वन क्षेत्रफल की दृष्टि से देश में कौन से स्थान पर है? वन क्षेत्रफल पूछा हुआ है, वन आवरण के बारे में नहीं पूछा गया है। ये दोनों ही चीजें अलग-अलग होती हैं, जैसा कि थोड़ी देर पहले मैंने आपको बताया। क्लियर है? तो क्या स्थान है? तो यह स्थान हमें कितना देखने को मिलता है? तो यह देखने को मिलता है चौथा। तो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी। क्लियर है? चलिए इतने सारे प्रश्न देखने के बाद अब इस टेबल से और कोई प्रश्न सॉल्व करने का कोई औचित्य नहीं होता, तो हम आगे बढ़ते हैं और अगली जानकारी के आधार पर प्रश्न हम देखते हैं। ये मुख्य बिंदु वाला पृष्ठ हर एक चैप्टर के पहले, जैसे ही चैप्टर शुरू होगा तो सबसे पहला जो पेज होता है वो मुख्य बिंदु पर आधारित पेज होता है। इस पेज में चैप्टर के सारे भागों या उपभागों के सारे इंपॉर्टेंट फैक्ट एंड कंटेंट दे दिए गए होते हैं। तो मुख्य बिंदु वाला पृष्ठ हर एक चैप्टर का बहुत ही महत्वपूर्ण है। क्लियर है? चलिए, खदानी रोपण योजना अंतर्गत वर्ष ऋतु वर्ष 2019 में कितने लाख पौधों का रोपण किया गया था? तो देखिए इस पृष्ठ पर अगर हम देखें तो यहां पर खदानी रोपण योजना के बारे में दिया गया है। खदानी रोपण योजना अंतर्गत वर्षा ऋतु वर्ष 2019 में 7.41 लाख पौधों का रोपण किया गया है। तो उत्तर आपको अब मिल चुका है। तो यहां पर जितने भी ऑप्शन दिए गए हैं उसमें सही उत्तर क्या हो जाएगा, जिस ऑप्शन में 7.41 लाख पौधों के बारे में लिखा हो, तो सही आंसर ऑप्शन ए। चलिए आगे बढ़ते हैं।
इस प्रश्न पर चलते हैं। वर्ष 2019-20 में कितने मानक बैग तेंदुपत्ता के उत्पादन का लक्ष्य है? आर्थिक सर्वेक्षण पर आधारित है ये, ठीक है। तो इसकी जानकारी आपको यहां पर देखने को मिल जाएगी। पहले लाइन पर 2018-19 के बारे में दिया गया है और जैसे ही आप 2019-20 के बारे में देखें तो तथा 2019-20 में 15.05 लाख मानक बैग के उत्पादन का लक्ष्य है। 15.05 लाख मानक बैग तेंदुपत्ता। देखिए तेंदुपत्ता के बारे में कई बार प्रश्न पूछा जा चुका है, ठीक है। तो जहां पर भी तेंदुपत्ता के ये मानक बैग पे आधारित हो या प्रति मानक बैग पर कितने पत्ते हों, ऐसे क्वेश्चन हो, या कितने उसकी कीमत रखी गई है, अम, अ, कहने का तात्पर्य जो एमएसपीज होते हैं या फिर, अ, कोई भी प्रकार, किसी भी प्रकार की योजना तेंदुपत्ता संग्रहण वितरण उसके मूल्य पर आधारित आपको देखने को मिलेगी, कोई भी जानकारी उससे संबंधित देखने को मिलेगी, वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, कई बार क्योंकि पूछा गया है, ठीक है। तो सही उत्तर क्या होगा? ऑप्शन ए 15.05 लाख। आगे बढ़ते हैं और अब वानिकी क्षेत्र का सकल राज्य घरेलू उत्पाद में भागीदारी के विवरण पर आधारित प्रश्न हम देखने वाले हैं। वानिकी अर्थात फॉरेस्ट्री और सकल राज्य घरेलू उत्पाद अर्थात gross, gross state domestic product, ठीक है। जो भागीदारी हम देखने वाले हैं वह स्थिर भाव पर आधारित होगा, प्रचलित भाव पर नहीं होगा। स्थिर भाव और प्रचलित भाव के बीच क्या अंतर होता है ये कई बार मैंने आपको कई सारे वीडियो में समझा दिया है, ठीक है। कहने का तात्पर्य यह है कि अगर आपके सामने ऐसी दुविधा आ जाए कि आपको स्थिर भाव वाला फैक्ट पढ़ना है या प्रचलित भाव वाला फैक्ट पढ़ना है, तो प्रयास करिएगा कि दोनों ही पढ़ लें, क्लियर। फिर भी अगर समय अनुमति नहीं देता या दिमाग अनुमति नहीं देता या आपकी क्षमता इतनी अनुमति नहीं देती कि आप सभी फैक्ट को प्रचलित और स्थिर भाव के सभी फैक्ट को याद कर ले, तो आप स्थिर भाव वाले फैक्ट को याद करेंगे, क्योंकि यह ज्यादा स्पष्ट छवि प्रस्तुत करता है सारे ही आर्थिक आंकड़ों का। क्लियर है? क्यों करता है इसके बारे में हम नहीं जाएंगे, नहीं तो वीडियो किसी अलग दिशा में चला जाएगा और इस पूरे वीडियो का दशा भी बदल जाएगी। चलिए आगे बढ़ते हैं। ये रहा विवरण, ठीक है। अब इस विवरण पर आधारित प्रश्न हम देखते हैं और फिर इसके बाद इस पर डिस्कशन हम करते रहेंगे। सकल राज्य घरेलू उत्पाद में, राज्य यहां पर मिसिंग है, समझ जाएंगे। सकल राज्य घरेलू उत्पाद में वानिकी का प्रतिशत हिस्सा, ध्यान रखिएगा हिस्से की बात हो रही है, हिस्सा कहां पर दिया हुआ है, ये जो योगदान आप देख रहे हैं उसकी बात हो रही है, ठीक है। हिस्सा कब कब पूछा जा रहा है, तो 2019-20 का, ये सबसे लेटेस्ट वाला मामला होगा।
ठीक है, बाकी सारे फैक्ट नहीं याद रखने हैं या उसका कोई अर्थ नहीं है, ऐसा भी नहीं है, इस पर भी बेस्ड क्वेश्चन पूछे जाते हैं, लेकिन किस प्रकार के होते हैं उस पर मैं बात करूंगा। पहले इस प्रश्न का हम उत्तर निकाल लेते हैं। योगदान की जब बात हो रही है तो योगदान कितना है, 2.91 परसेंटेज, और 2.91 परसेंटेज हमें कहां देखने को मिल रहा है, ऑप्शन बी में। तो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब यहां पर आपको वृद्धि पर आधारित प्रश्न पूछा जा रहा है इस क्वेश्चन में। पहला क्वेश्चन जो था वह योगदान पर आधारित था, अब जो क्वेश्चन है वह वृद्धि पर आधारित है। वर्ष 2019-20 में वानिकी क्षेत्र का सकल राज्य घरेलू उत्पाद में वृद्धि प्रतिशत कितना है? वृद्धि प्रतिशत ये रहा कितना, जीरो पॉइंट, ये यहां पर है 0.79 परसेंटेज। क्लियर है? तो देखिए जब क्वेश्चन पूछा जाता है तो ध्यान रखिएगा कि ऐसा कंफ्यूज करने के लिए वृद्धि प्रतिशत और हिस्सेदारी दोनों ही डाल दिया जाता है ऑप्शन में। तो ये जरूर आप ध्यान से देख लेंगे कि वृद्धि प्रतिशत पर आधारित प्रश्न है या योगदान हिस्सेदारी पर आधारित प्रश्न है। अगर इसे ध्यान से नहीं देखेंगे तो कंफ्यूज हो जाएंगे। ठीक है, तो सही उत्तर क्या होगा इस प्रश्न का, ऑप्शन ए 0.79 परसेंटेज। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं और अगले प्रश्न पर हम बात करते हैं। थोड़ा सा यहां पर फॉन्ट मिस्टेक है, ठीक है, फॉन्ट मिस्टेक है ये, तो इसे लेकर बहुत ज्यादा आप घबराएंगे नहीं, बेचैन नहीं होंगे, व्याकुल नहीं होंगे। फॉन्ट मिस्टेक है लेकिन क्या लिखा है वो तो समझ में आ रहा होगा। अब जैसा कि मैंने आपको थोड़ी देर पहले कहा था कि पिछले के जो आंकड़े होते हैं, अर्थात पूर्व के वर्षों पर आधारित जो आंकड़े होते हैं, क्या उसका कोई उपयोग नहीं है, उसका कोई महत्व नहीं है, एग्जाम पर्सपेक्टिव होता है, क्वेश्चन पूछे जाते हैं, लेकिन तरीका थोड़ा सा ऐसा होता है। फैक्ट नहीं पूछ लिया जाएगा एकदम कट टू कट, लेकिन ऐसा पूछा जाता है कि वानिकी क्षेत्र का सकल राज्य घरेलू उत्पाद में भागीदारी की प्रवृत्ति है, प्रवृत्तियों पर आधारित प्रश्न पूछ लिया जाता है, ट्रेंड पर पूछ लिया जाता है। ठीक है, किसका ट्रेंड पूछा जा रहा है, भागीदारी का। तो ये भागीदारी अर्थात यहां पर योगदान की बात हो रही है। तो देखते हैं 2013-14 पर 2.48% था, फिर उसके बाद ये क्या हुआ, भागीदारी बढ़ा, कितना हुआ, 3.06। तो यहां पर हम कर लेते हैं पॉजिटिव। फिर उसके बाद भागीदारी में हमें क्या देखने को मिलता है, नेगेटिव, क्योंकि कम हुआ, और उसके बाद फिर पॉजिटिव देखने को मिला क्योंकि फिर बढ़ता है, और उसके बाद फिर घटता है, नेगेटिव देखने को मिलेगा, फिर और घटता है क्योंकि नेगेटिव देखने को मिलता है, और घटता है, नेगेटिव देखने को मिलेगा। ठीक है, अब प्रश्न कैसे आएंगे कि अगर पांचों वर्षों का प्रवृत्ति पर आधारित प्रश्न आए तब क्या होगा, उतार चढ़ाव होगा, क्योंकि आपने क्या देखा, बढ़ा है, घटा है, बढ़ा है, घटा है, घटा है, घटा है।
तो अगर पांचों वर्षों पर आधारित प्रश्न पूछा जाए, जैसा कि यह प्रश्न है, तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? उतार चढ़ाव की प्रवृत्ति, क्योंकि पहले चढ़ा है फिर उतरा है। क्लियर है? तो उतार चढ़ाव की प्रवृत्ति इस, इसका सही उत्तर होगा। कई बार प्रश्न पूछ लिया जाता है मात्र तीन वर्षों पर आधारित, ठीक है, कि विगत तीन वर्षों में वानिकी क्षेत्र का सकल राज्य घरेलू उत्पाद में भागीदारी की क्या प्रवृत्ति रही है। तो उस समय पर आप क्या उत्तर चुनेंगे? निरंतर घटने की, क्योंकि हमें क्या देखने को मिल रहा है यहां पर? घटने की प्रवृत्ति देखने को मिल रहा है 3.28 से 3.04 और 2.91। तो पांच सालों पर आधारित भी प्रश्न पूछ लिया जाता है और विगत तीन वर्षों पर आधारित भी प्रश्न पूछा जाता है। तो इन दोनों ही पैटर्न के लिए अपने आप को आप तैयार रखेंगे। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं। राज्य के शीर्ष वितान में पाई जाने वाली वनोपज महुआ का वैज्ञानिक नाम क्या है? महुआ का वैज्ञानिक नाम कहां पर लिखा हुआ है? यहां पर आप देखें तो विभिन्न प्रकार के वृक्ष, वनस्पति और उनके वैज्ञानिक नाम यहां पर लिखे हुए हैं। क्लियर है? जैसे कि हम देखें साल का शोरिया रोबस्टा, ये तो आपको याद होगा, इसे तो रट रट के आप कंठस्थ कर चुके होंगे। फिर सागौन का टेक्टोना ग्रांडिस, इसके बाद बीजा का टेरोकार्पस मार्सुपियम, साजा का टर्मिनेलिया टोमेटोसा, धावड़ा का एनाइगाइसिस लेटिफोलिया, महुआ का मधुका इंडिका। महुआ का क्या दिया हुआ है? मधुका इंडिका। क्लियर है? तो सही उत्तर मधुका इंडिका आपको कहां पर देखने को मिलेगा? ये इंडिका है, इंडिया नहीं है, ध्यान रखिएगा। इंडिया फॉन्ट की वजह से, टाइपिंग की वजह से कुछ मिस्टेक है, उसे इग्नोर करिएगा। इंडिया नहीं है वो इंडिका। तो सही उत्तर क्या होगा इस प्रश्न का? Option A Madhuca indica. Clear है? चलिए आगे बढ़ते हैं। अब देखिए कई सारे वनस्पति या वृक्षों के नाम दे दिए गए हैं, उनके प्राकृतिक नाम दिए गए हैं। तो साल का आपको पता है शोरिया रोबस्टा, ठीक है। सागौन का अभी आपने देखा यहां पर सागौन का टेक्टोना ग्रांडिस, तो बी का क्या हो जाएगा टू। और बीजा का आपने क्या देखा यहां पर टेरोकार्पस मार्सुपियम, तो ए का वन, बी का टू और सी का थ्री देखने को मिलेगा। तो ऑप्शन, सही ऑप्शन इस प्रश्न का क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं और इस इमेज पर आते हैं और इसमें जीव जंतुओं के नाम और उनके वैज्ञानिक नाम दिए गए हैं। पहले वाला क्या था? वृक्षों के नाम और उसके वैज्ञानिक नाम थे। अब इस इमेज पर जीव जंतुओं या वन्य प्राणियों के नाम और उनके वैज्ञानिक नाम दिए गए हैं। छत्तीसगढ़ राज्य का राज्य पशु है, तो राज्य पशु क्या है? तो आपको पता है कि राज्य पशु छत्तीसगढ़ का है वन भैंसा।
क्लियर। और इसका वैज्ञानिक नाम क्या होगा? बुबेलस बुबेलिस। ठीक, तो शोरिया रोबस्टा और बुबेलस बुबेलिस आप लोग ना जाने कितने बार रट के याद कर चुके होंगे। हो सकता है कि कई लोग इसका टैटू भी बनवा चुके होंगे ताकि फील आए कि हमें सब याद है और जब हम एग्जाम पर बैठे तो ऐसा ना लगे कि हम चीटिंग कर रहे हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं और इस प्रश्न पर चलते हैं। इस जानकारी पर छत्तीसगढ़ राज्य वन विकास निगम, प्रश्न देख लेते हैं हम। छत्तीसगढ़ राज्य वन विकास निगम का गठन हुआ, कब हुआ? तो यहां पर उत्तर है मई 2001। तो सही उत्तर मई 2001। ऐसे प्रश्न कई बार पूछे गए, कई बार कई संस्थाओं के बारे में पूछा गया कि इसका गठन कब हुआ, या कई योजनाओं के बारे में पूछा गया है कि इसका शुभारंभ कब हुआ, या इसका संचालन कब से हुआ, या किस ग्राम से संचालन प्रारंभ हुआ। तो इस तरीके के प्रश्न पूछे जाते हैं। ठीक है, चाहे वो कोई इंपॉर्टेंट इंस्टीट्यूट हो, कोई ऑर्गेनाइजेशन हो उस पर, या फिर योजनाओं पर भी आधारित ऐसे प्रश्न पूछे जाते हैं। करंट का बहुत ही पसंदीदा सेक्टर हो जाता है ये, क्योंकि करंट पर जो भी योजनाएं आई होती हैं या फिर जो भी ऑर्गेनाइजेशन का सेटअप हुआ होता है उन पर आधारित प्रश्न पूछे जाते हैं। तो ऑर्गेनाइजेशन बेस्ड क्वेश्चन भी वो हो जाता है और करंट बेस्ड क्वेश्चन भी वो हो जाता है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। वर्तमान में राज्य में परियोजना मंडल की संख्या है, ठीक है, तो वर्तमान में 9 परियोजना मंडल है, जिसमें औद्योगिक परियोजना मंडल कोरबा, रायगढ़ एवं जगदलपुर शामिल है। इस पर आधारित प्रश्न भी है, पहले इसका सही उत्तर 9 ऑप्शन ए टिक कर लेते हैं और उसके बाद इस निम्नलिखित कथनों पर विचार कर सत्य कथन का चयन करें चलते हैं। तो पहला जो क्वेश्चन कथन है कि छत्तीसगढ़ राज्य का वन विकास निगम मई 2001 में रायपुर क्षेत्र की, देखिए रायपुर क्षेत्र की 4 परियोजना मंडल को लेकर अस्तित्व में आया। तो पहला तो बिल्कुल सही। और वर्तमान में 9 परियोजना मंडल है, जिसमें औद्योगिक परियोजना मंडल कोरबा, रायगढ़ एवं जगदलपुर शामिल है। कई बार ये जो आपको जिले देखने को मिले इसका नाम बदल दिया जाता है ताकि कंफ्यूज आपको किया जाए। तो कंफ्यूज करने का उद्देश्य मेरा है नहीं, इसलिए सीधे सीधे मैं यहां पर लेकर आ गया। पैटर्न पहचाने आप, ठीक है, याद क्या क्या रखना है, कौन कौन सा इंपॉर्टेंट पार्ट है, कौन कौन सा इंपॉर्टेंट फैक्ट है, ये आप ध्यान में रखें। ठीक है, देखिए एक चीज आप और सुनिश्चित करेंगे कि इस वीडियो को देखने के बाद इस वीडियो पर आधारित जितने भी कंटेंट हैं उस कंटेंट को आप क्या करें, आर्थिक सर्वेक्षण पर जाकर देख लें। चैप्टर 8 में एक बार विजिट करिए और उसके बाद उसे पढ़ लें, तो आपको बहुत ज्यादा बेनिफिट होगा। एक बार करके तो देखिए और बेनिफिट होगा जरूर, ये मैं आपको आश्वासन देता हूं। ठीक है, चलिए तो दोनों ही कथन सही हैं, तो ऑप्शन सी बेशक इसका सही उत्तर होगा, एक और दो दोनों सही। ठीक, चलिए आगे बढ़ते हैं और इस इमेज पर जो जानकारी है उस पर आधारित प्रश्न को हम देखते हैं। ठीक है, निम्नलिखित में से छत्तीसगढ़ राज्य औषधीय पादप बोर्ड के कार्यों में संकलित है, किसके, किस पर आधारित है ये? राज्य औषधीय पादप बोर्ड पर आधारित प्रश्न है। ठीक है, तो क्या क्या उद्देश्य है? तो औषधि पौधों का अंतः एवं बाह्य स्थलीय संरक्षण एवं संवर्धन कार्य, औषधि पौधों की पहचान एवं संसाधनों का सर्वेक्षण, औषधि पौधों के संरक्षण, संवर्धन एवं विनाश विहीन विदोहन हेतु नीति तथा विभिन्न प्रशिक्षण कार्यक्रमों का आयोजन और औषधि पौधों का प्रसंस्करण, कुटीर उद्योग एवं लघु उद्योग की स्थापना तथा वन औषधियों के निर्माण तथा उत्पादों का विपणन। देखिए, औषधीय पादप बोर्ड है तो जाहिर सी बात है कि जितने भी औषधीय पौधे होंगे उनको लेकर जितना भी काम किया जा सकता है वो इनके उद्देश्य होंगे। क्या-क्या काम हुआ है तो पहले पहचानो तो कि पौधे में कुछ औषधीय गुण है, उसको पहचान लिए, फिर उसको क्या करना है, बचा कर रखना है क्योंकि उसका इस्तेमाल, क्योंकि उसका इंपॉर्टेंस है तो उसका संवर्धन करना है, उसका संरक्षण करना है। फिर उसके बाद जब आप उसे बचा कर रखेंगे उसके बाद आप उसका क्या करेंगे, इस्तेमाल करेंगे। तो यही उद्देश्य होना चाहिए। यही सारे उद्देश्य यहाँ पर लिखे हुए हैं। शब्द थोड़े से बढ़िया बढ़िया फैंसी फैंसी से शब्द हैं, लेकिन मतलब तो एकदम आसान भाषा में यही है कि औषधीय पादप बोर्ड है तो उस हर औषधीय पौधों को लेकर हर प्रकार के जो कार्य किए जाएंगे वह इनके उद्देश्य के अंतर्गत आने चाहिए। कॉमन सेंस के आधार पर इसे समझ सकते हैं। तो निम्नलिखित में से जितने भी यहां पर स्टेटमेंट दिए हैं तो देखिए पहला स्टेटमेंट तो सही है, स्थलीय संरक्षण एवं संवर्धन कार्य, औषधीय पौधों की पहचान एवं संसाधनों का सर्वेक्षण, ये जानकारी नहीं भी याद होगी तो भी कॉमन सेंस में आप इसका उत्तर कर सकते हैं। तीसरा कथन क्या है, औषधीय पौधों का प्रसंस्करण, कुटीर उद्योग एवं लघु उद्योगों की स्थापना तथा वन औषधियों के निर्माण तथा उत्पादों के विपणन। तो तीनों ही कथन क्या होंगे, इस औषधीय पादप बोर्ड के उद्देश्य के उद्देश्य को समझा रहे हैं, उद्देश्य को एक्सप्लेन कर रहे हैं। तो सही उत्तर वो होगा जहां पर ये तीनों ही कथनों को सही माना गया है और ऑप्शन सी ऐसा करता हुआ दिख रहा है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अब कैंपा योजना अंतर्गत प्रचलित कार्य हम समझते हैं। कैंपा क्या है? कैंपा तो एक काम करते हैं, इसके बारे में आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे। हालांकि इसका फुल फॉर्म मैं बता देता हूं, compensatory afforestation fund management and planning authority. ये है क्या, ये एक्ट लाया क्यों गया, इसका उद्देश्य क्या है। जब आप ऐसे सारी योजनाओं को जानते हैं, जब पहचानते हैं ना, तब आपको सही तरीके से समझ में आएगा कि अच्छा ये जो कैंपा परियोजना है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है।
ठीक है, वन संरक्षण के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट, अफॉरेस्टेशन के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट एक्ट है, बहुत ही इंपॉर्टेंट कदम है ये। तो जब आप इस योजना के इंपॉर्टेंस को समझ जाते हैं तब आपको ये भी समझ में आ जाएगा कि अब इससे इससे इसमें जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट दिए गए हैं वो सारे के सारे इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये योजना ही इंपॉर्टेंट है, ये कदम ही इंपॉर्टेंट है। तो जाहिर सी बात है कि अगर इंपॉर्टेंट कदम है तो उसमें जो भी आंकड़े दिए गए हैं उस आंकड़ों का अवलोकन करना, उसका एनालिसिस करना बहुत ही इंपॉर्टेंट है, और इसलिए वो सारे फैक्ट को याद करना भी इंपॉर्टेंट है, और इसलिए एग्जाम में पूछा जाएगा ये समझना भी बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, क्वेश्चन क्या है, कैंपा योजना अंतर्गत कितने वन मंडल में एमपीसीए स्थापित किया गया है? और सही उत्तर क्या होगा, सात वन मंडल। कौन कौन से? केशकाल, धमतरी, कोरबा, कटघोरा, धर्मजयगढ़, बलरामपुर एवं सरगुजा। तो सही उत्तर इस प्रश्न का क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए, जो कि दिया गया है सात। ठीक है, तो इस प्रकार से चैप्टर एट वानिकी पर आधारित जितने इंपॉर्टेंट कंटेंट मुझे लगे, जिस पर क्वेश्चन बना है कभी या बनने की संभावना है या इंपॉर्टेंट वो टॉपिक हो, उन सारे चीजों को मैंने यहां पर डिस्कस कर लिया है। आगे के चैप्टर्स पर आधारित वीडियो आपको अगले वीडियोस पर मिलेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद। ध्यान रखिएगा, प्रश्न का उत्तर आप कमेंट सेक्शन में देना ना भूलें। क्लियर है? धन्यवाद।